नमस्ते आप सबको, मैं अपने चैनल पर फिर से एक नया वीडियो लेके आया हूँ। ये फिर से हमारी free kundli reading जो हमारी चल रही है, मैं जो प्रोवाइड कर रहा हूँ आप लोगों को, उसमें एक ये मेरा अनदर वीडियो है, मेरा सिक्स्थ वीडियो है free kundli reading में। काफ़ी लोगों की kundli आई है और काफ़ी लोगों ने पुरानी kundli मुझे दी है, रिपीट करी है, तो उनमें से कुछ जो उन्होंने रिपीट किए उनकी भी kundli reading करूंगा और जो लोग नए हैं उनकी भी kundli reading करूंगा। तो इस बार मेरी kundli ज़्यादा होगी रीडिंग के लिए, तो आप लोग वेट करिएगा, मैं धीरे धीरे हो जितना हो सके उतनी kundli रीड करके दूंगा। अगर आपकी kundli reading पे नहीं आ पा रही है तो आप फिफ्टींथ ऑफ जुलाई तक फिर से रिपीट ऑफ फिफ्टीन जुलाई लिख के मेरे को व्हाट्सएप ड्रॉप कर दीजिए, मैं आपकी फिर से kundli उस चा-, उस सिलेक्शन में डाल दूंगा और कोशिश करूंगा जी कि आप लोगों को वो रीडिंग प्रोवाइड कर सकूं उस टाइम पे। दूसरा पॉइंट ये है कि जो लोग नए हैं मेरे चैनल पे, उन लोगों को रिक्वेस्ट ये करूंगा जी कि आप लोग अपना डिटेल और अपना टाइम, जैसे date of birth, time, place of birth और नाम, और अपने दो सवाल जो पसंदीदा दो सवाल हैं वो अपने दो सवाल मुझे व्हाट्सएप मेरे डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप कर दीजिए। मैं आप लोगों की kundli भी सिलेक्ट करूंगा और आप लोगों की kundli सिलेक्टेड kundli, आप लोगों की kundli भेजी हुई kundli में से सिलेक्टेड kundli का मैं फ्री रीडिंग चार्ट करूंगा। मैं सबका नहीं करता हूं बट कुछ का ज़रूर, बहुतों का करता हूं। तो कोशिश ये करूंगा जी कि आप पुराने और जो नए आएंगे उन सबका मैं उनमें से सिलेक्टेड kundli रीड कर पाऊँ। फिर से कह रहा हूँ, date of birth, time time of birth, place और अपना नाम, ये चार चीज़ें भेजना ज़रूरी है। मेरा चैनल सब्सक्राइब करेंगे, स्क्रीनशॉट भेजेंगे डिस्क्रिप्शन पे, तो आपका सिलेक्शन प्रोसेस पे आपकी kundli चली जाएगी। और अपना दो सवाल पूछना ज़रूरी है। सवाल पूछना ज़रूरी इसलिए है क्योंकि ये मैं ओवरऑल पर्सनालिटी रीडिंग नहीं देता हूँ किसी को, वो मैं पर्सनली रीडिंग में प्रोवाइड करता हूँ। ये आप लोगों की प्रायोरिटी के बेसिस पे मैं ये दो सवाल आपसे पूछता हूँ जी कि एट प्रेजेंट आपके दिमाग में क्या चल रहा है, उस हिसाब से मैं ये वो दो सवालों के जवाब देने की कोशिश करता हूँ आपकी kundli reading करके ओवरऑल, और वो दो सवालों के जवाब। आज मैं एक और kundli लेके आया हूँ आप लोगों के लिए, इंटरेस्टिंग kundli है। क्यों, अ, क्या, क्या इंटरेस्टिंग है वो हम kundli देख के बात करते हैं। चलिए आप kundli देख के बात करते हैं। ये kundli अर्पित जी की है। ये 21 साल के हैं, 21 प्लस हैं जितना मैंने कैलकुलेट किया है। ये इनका चार्ट है और अभी इनकी दशा चल रही है सूर्य की, महादशा सूर्य की चल रही है। केतु की दशा खत्म हुई है अभी अप्रैल के महीने में, अब शुक्र की दशा लगी है और वो 27 अप्रैल 2024 तक चलेगी और उसके बाद मून की महादशा चलेगी।
चलिए अब बात कर लेते हैं जी अर्पित जी का सवाल क्या था। अर्पित जी का सवाल था जी कि मेरा करियर क्या होना चाहिए सर, और कैसे होगा और क्या करना चाहिए मुझे अपने करियर पे। उन्होंने अपने सवालों को करियर फोकस किया है और उनका सिर्फ एक ही सवाल था जी कि मेरा करियर कैसा चलेगा। अर्पित जी आपको दूसरा सवाल पूछना ज़रूरी अच्छा लगता है जी कि आप दूसरा सवाल पूछते हो, और आपकी kundli को देखते हुए मुझे लगता है जी कि आपको दूसरा सवाल पूछना चाहिए था। बहरहाल आपने इम्पोर्टेंस से अपने एक ही सवाल पे दिया है, तो मैं आपके सवालों का जवाब दे आपके सवाल का जवाब देने से पहले मैं कोशिश करता हूँ जी कि आपकी kundli का ओवरऑल reading थोड़ा सा आपको प्रोवाइड कर दूँ ताकि आप थोड़ा सा समझ सकें जी कि आप करने क्या वाले हैं और आपका लाइफ पाथ कैसा होना चाहिए। प्रेजेंटली मैंने जैसे बोला सूर्य की महादशा चल रही है अर्पित जी आपकी। सूर्य आपके सेकंड हाउस में बैठा है, मरकरी के साथ बैठा है और वीनस के साथ बैठा है। यहाँ पे तीन प्लैनेट बैठे हैं। वीनस यहाँ पे कंबस्टेड हो चुका है सूर्य के साथ रह के, मतलब वीनस यहाँ पे जल रहा है। आपकी अंतर्दशा वीनस की वीनस की ही चल रही है। केतु की अंतर्दशा चली होगी उस टाइम पे, थोड़ा पर्सनैलिटी में प्रॉब्लम, मतलब लाइफ में कुछ कुछ प्रॉब्लम्स आई होगी, अकेलापन फील किया होगा आपने। लेकिन अब वीनस की दशा चल रही है, लेकिन वीनस कंबस्टेड है, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, आपका सातवां जो घर है जिस पे तीन नंबर लिखा है उस पे आपका राहु और जुपिटर बैठा हुआ है, राहु और गुरु बैठा हुआ है। अब गुरु रेट्रोगेट होके बैठा हुआ है जितना मैंने कैलकुलेट किया है, और आपका जो लगन है वो sagittarius और लगन में ही केतु बैठा हुआ है। sagittarius लगन गुरु का घर होता है, गुरु के लगन के होते हैं और गुरु ही सातवें घर में बैठा हुआ है। तो यहाँ पे बैठा हुआ गुरु आपको आपके लिए अच्छा रहना चाहिए, आपकी kundli पे दृष्टि दे रहा है तो आपके लिए अच्छा होना चाहिए। बट यहाँ पे राहु के साथ बैठा है तो आपको एक बात बता दूँ कि ये राहु के साथ बैठे गुरु चंडाल योग का योग बनाता है। राहु के साथ अगर गुरु बैठ जाए तो गुरु चंडाल योग बनता है। अब इसमें सवाल ये खड़ा होता है कि राहु के साथ गुरु बैठ जाए और गुरु चंडाल योग बना रहा हो तो इसका क्या मतलब है? भैया राहु हो गया चंडाल और राहु गुरु हो गया गुरु। Jupiter is the Guru and the Rahu is the Chandal, so that is a Guru Chanda guru Chandal yoga, Chand this is the process. ठीक है, अब पॉइंट ये आता है कि क्या ये फ़ायदेमंद है या नुकसानदारी है, ये सवाल आपने पूछा ही नहीं मेरे से। बट हाँ, इसका कुछ पार्ट आपने पूछा करियर में आने वाली सवालों में आपने पूछा है तो पर्सनैलिटी के बारे में कुछ तो बोलना ही पड़ेगा, करियर ऐसे तो बन नहीं जाता, तो उस पर मैं आपको थोड़ा बहुत कवर करूँगा। तीसरा पॉइंट यहाँ पे रहा जी कि शनि आपके छठे छठे घर में बैठा हुआ है, हेल्थ लॉन्गेविटी में ये आपको सहायता प्रोवाइड करेगा। दूसरे घर में वीनस बैठा हो, उसी के घर में बैठा है तो आपके लिए फ़ायदेमंद रहा, लेकिन वीनस कंबस्टेड है।
अब सवाल ये आ रहा है जी कि शनि यहाँ पे बैठे हुए आपको काफ़ी ज़्यादा सर्विस सेक्टर में लाने की कोशिश करेगा। आप सर्विस सेक्टर में सोचिएगा कैसे काम करें अपनी ज़िंदगी में। अब चौथा पॉइंट ये रहा जी कि मून आपके भाग्य स्थान में बैठा हुआ है। भाग्य के पिता भाग्य मानते हैं, टेंथ और नाइन्थ हाउस को फादर का हाउस मान लेते हैं, तो भाग्य स्थान पे पिता के स्थान पे बैठा हुआ मून है। आपके फादर का आपके साथ काफ़ी कंट्रैक्शन अच्छा रहा होगा, अच्छा रहना चाहिए, और अगर नहीं है तो हो अच्छा रहेगा। अब पॉइंट ऑफ व्यू रहेगा जी कि यहाँ पे बैठे हुए फादर आपको काफ़ी ज्ञान देंगे, मदरली फिगर की तरह आपको आपके साथ रिलेशन रहेगा, वो आपके काफ़ी केयर, आपका केयर करेंगे, आपका केयरिंग नेचर, आपके ऊपर उनका केयरिंग नेचर होगा। ये पॉजिटिव साइन है मून का यहाँ पे बैठे हुआ। नेगेटिव साइन बहुत सारे हैं, लेकिन एक मतलब क्या बोलूँ, बहुत सारे नहीं, कुछ हैं, तो उनको मैं बाद में कवर करता हूँ। पहला पॉइंट रहा जी कि अब दूसरा पॉइंट रहा जी कि अब आपने अपने करियर के बारे में पूछने का मुझसे सवाल पूछा है। सबसे पहले पॉइंट है जी कि वीनस और सूर्य की दशा, सूर्य की महादशा और वीनस की अंतरदशा चल रही है, लेकिन मून की महादशा चलेगी 2024 में, मतलब चार सत्ताईस अप्रैल के बाद से आपकी मून की महादशा लग जाएगी और वो तो 2034 तक चलेगी, मतलब 24 से लेकर 34 तक 10 साल तक मून की महादशा चलेगी। अगर बिजनेस करना चाहते हैं तो बेहतर रहेगा, लेकिन यहाँ देखिए, आप देखिए जुपिटर और राहु बैठा है, गुरु चंडाल योग बना, तो पहला पॉइंट इसको हम कवर कर लेते हैं। पहला पॉइंट ये रहेगा कि गुरु अगर फोर्थ सेवन्थ हाउस में बैठा हुआ है यहाँ पे, तो बिजनेस में आपको कॉम्प्लिकेशन, यहाँ से सुख नहीं मिलेगा। तो कोशिश ये रहिएगा, अगर एजुकेशन सेक्टर में नहीं जा रहे हैं या बिजनेस ही करना चाहते हैं करियर प्रोस्पेक्ट पे, तो कोशिश ये करिएगा जी कि बिज़नेस में, क्योंकि आपने मुझसे कुछ बोला था पर्सनल में, तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ आपको, तो कोशिश ये करिएगा जी कि बिज़नेस अगर करें तो जॉइंट में करिएगा, और जॉइंट में करें तो फादर के नाम पे करिएगा या मदर के कंबाइंड में करिएगा, आपके लिए अच्छा रहेगा। आप मेहनत करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, बहुत अच्छा रहेगा अगर आप फादर के साथ करें तो, क्योंकि आठवें घर का मालिक होकर मून भी सेकेंड हाउस में बैठा हुआ है, आपकी आयु की वृद्धि ज़रूर कर रहा है, आपके लिए बेनिफिट दे रहा है। लेकिन मदर, ये मून का अच्छा, मतलब जो sagittarius लगन में मून अच्छा नहीं माना जाएगा यहाँ पे, लेकिन जब नौवें घर में बैठ जाता है मून, भाग्य स्थान पे अगर बैठ जाए तो पाँच नौ में बैठा हुआ प्लैनेट कभी भी खराब असर नहीं देता और उसने अपनी खराब जो नेगेटिव इफेक्ट्स है उसको हटा देता है। इसलिए मैं बोलूँगा कि अगर आप बिज़नेस करें तो बिज़नेस जॉइंट में करिएगा, सिंगल पर्सनैलिटी पे मत करिएगा। दूसरा पॉइंट ये है जी कि जॉइंट में करें तो फादर के नाम पे करें या फादर के साथ करें या मदर के नाम पे करें, मदर के साथ में करें, तो आपके लिए ज़्यादा बेहतरीन रहेगा। अगर आप करियर प्रोस्पेक्ट पे बात करें तो मेरे हिसाब से तो आप अपने अपने फादर का जो बिज़नेस है, हालांकि अभी मंगल की वीनस मरकरी की दशा नहीं है और रेट्रोग्रेड चल रहा है, इसलिए मैं आपको आपकी अगर अगर आप एजुकेशन सॉरी अगर आप करियर जॉब में ढूंढना चाहते हैं तो आप जा सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है नहीं जा सकते आप, क्योंकि अगर देखा जाए तो करियर के जॉब अपॉर्चुनिटी के लिए अच्छा है, लेकिन आप क्या ढूंढ रहे हैं ये सवाल है। अगर आप ढूंढ रहे हैं तो ठीक है, कम्युनिकेशन बिजनेस में आप अच्छा कर सकते हैं, एसेट कम्युनिकेशन यहाँ पे अच्छा रहेगा। एसेट कम्युनिकेशन मतलब जो फिक्स एसेट से रिलेटेड काम है, फादर का बिजनेस जो है या फादर से रिलेटेड जो भी एकोमोडेटेड प्रॉफिट प्रॉपर्टीज़ उसमें अगर आप जाते हैं तो अच्छा रहेगा। सर्विस क्लास में जैसे पॉलिटिक्स वगैरह में अगर जाना चाहते हैं तो फादर के साथ जुड़ के काम कीजिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा। अर्पित मेरे लिए, अर्पित जी आपको मैं यही बोलूँगा जी कि अभी महादशा वीनस की महादशा सूर्य और वीनस की चल रही है, तो सूर्य मतलब फादर से जितना हो सके उतना ज्ञान ले लीजिए और उनके बिजनेस में या उनके साथ, मैं फादर को भी इस पॉइंट में आपके करियर में ये बोलूँगा जी कि आपके फादर को आपको अपने साथ ले लेना चाहिए, जितना हो सके आपका सपोर्ट लेना चाहिए और आपको अपने फादर के साथ जितना हो सके उतना टाइम स्पेंड करना चाहिए। ये जो 2024 तक का टाइम है इसमें आपको उनसे जितना हो सके उतना नॉलेज ले लेना चाहिए। अगर वो पॉलिटिक्स में है तो अच्छा है, उनके लिए बेहतरीन काम रहेगा पॉलिटिक्स में रहेंगे तो, और अगर पॉलिटिक्स में बैठे रहेंगे, सर्विस में बैठे रहेंगे तो आपके लिए भी बेहतर है और उनके लिए भी बेहतर है। तो करियर प्रोस्पेक्ट पे अभी फादर के थ्रू आपको प्रॉफिट मिलना चाहिए करियर प्रोस्पेक्ट पे, और पॉलिटिक्स में या सर्विस सेक्टर में कुछ भी हैं तो आपको बेनिफिट मिलेगा। अगर बिजनेस कर रहे हैं, पहले इसी को पहले कवर कर लेते हैं। चलिए, पहला पॉइंट, फादर के साथ काम करिए। फादर का आपको अभी नॉलेज बहुत ज़रूरी है, वो जो प्रोवाइड कर रहे हैं उसे ले लीजिए और उनके बिजनेस को संभाल लीजिए। मैं आपको वार्निंग दे रहा हूँ, ये एक साल में जितना हो सके उतना नॉलेज ले लीजिए और संभाल लीजिए, ठीक है। इसके बाद फादर अगर अगर आप आप अपना करियर सर्विस सेक्टर पे बनाना चाहते हैं कम्युनिकेशन के थ्रू, तो आप अपने फादर से जो नॉलेज लेंगे या आपका ज्ञान जो आपको बड़ों से मिलेगा उससे आपको फ़ायदा मिलेगा और उससे आप जो आपके फिक्स एसेट्स है उससे आपको फ़ायदा मिलेगा। और आप सर्विस सेक्टर में जाएंगे, जैसे पॉलिटिक्स हो गया, हॉस्पिटल हॉस्पिटैलिटी हो गया, तो आपके लिए बेहतरीन रहेगा। अगर आप जॉब करते हैं या अपना प्रॉपर्टी या अपना बिजनेस वहाँ पे बनाते हैं तो वो भी अच्छा रहेगा। अब बात कर लेते हैं जी कि आपकी पर्सनैलिटी। राहु जुपिटर बैठा हुआ है यहाँ पे, guru chandal yoga बनाता है। अर्पित, आपको अगर ज्ञान है इसका मतलब ये नहीं जी कि आप सुपरमैन हैं, ठीक है। लोगों को नॉलेज होता है, बहुत नॉलेज होता है, कई सारी चीज़ों का नॉलेज होता है, पर दिखाना ज़रूरी नहीं होता है यहाँ पे बैठे हुए। अगर आप दिखाने लगेंगे तो आपको प्रॉब्लम होगी, आप अपने से छोटों के साथ बिहेव अच्छा रखिए। अगर आप अपने से छोटों के साथ बिहेवियर अच्छा नहीं रखेंगे तो ये राहु जुपिटर के साथ बैठ के आपको प्रॉब्लम करेगा। ये गुरु चंडाल योग आपको बहुत दिक्कत देने वाला है। गुरु बहुत अच्छा है, ज्ञान प्रोवाइड करेगा आपके यहाँ पे बैठे हुए और बहुत अच्छा स्पिरिचुअलिटी और सर्विस सेक्टर में बहुत अच्छा प्रोवाइड करेगा, क्योंकि केतु भी यहाँ पे बैठा है तो अकेले कर देता है इंसान को। तो यहाँ पे आपके लिए अच्छा रहेगा स्पिरिचुअलिटी, स्पिरिचुअलिटी और सर्विस सेक्टर में जाने के लिए, लेकिन ज्ञान भी मिलेगा, लेकिन उसका दिखावा करने की कोई ज़रूरत नहीं है या उसको दिखाने की, उसको जताने की ज़रूरत नहीं, दिखावा से ज़्यादा जताने की ज़रूरत नहीं है। ज़्यादा सवाल पूछना अच्छी बात है, लेकिन वो सवाल किसी को हर्ट करने वाला सवाल नहीं पूछना चाहिए। हर्ट मतलब ऐसा जी कि आप अपनी नॉलेज बढ़ाने के लिए अगर आप उस पर्सनैलिटी के बारे में कुछ पूछते ही चले जा रहे हैं तो वो पर्सन हो सकता है थोड़ा सा आपसे ऑफेंडेड हो जाए या थ्रेटन हो जाए। तो अपनी पर्सनैलिटी को ये थोड़ा सा इंक्रीज़ करिए जी कि इंसान को उस तरीके से ट्रीट करिए या उतना ही उनसे सवाल पूछे जितना वो कंफर्ट जोन से आपको जवाब दे सके। और नीचे अपने से छोटे हैं या अपने से नीचे के सेक्टर है उनसे थोड़ा सा प्यार से बात करिए। ज़रूरी नहीं है जो आपसे छोटा है उसके पास ज्ञान ना हो, उसके पास उसके पास लिमिटेड नॉलेज हो सकता है, लेकिन वो लिमिटेड नॉलेज शायद आपके पास ना हो, तो आपको, आप सर्वज्ञानी नहीं हो सकते। आपको हमेशा हम्बल रहना चाहिए। A good teacher is always a always a person who learns from his life every day. A good teacher is a good learner and only a good learner can be a good teacher. Okay, so imagine ये थोड़ा सा अपना संभाल के रखिएगा। बाकी सवालों के मैं जवाब नहीं दूंगा because career का पूछा तो करियर का ही बता रहा हूँ। ये पर्सनैलिटी इंपॉर्टेंट हो जाती है इसलिए करियर कवर किया है। अब पॉइंट आता है अगर आप बिजनेस करते हैं तो भाग्य स्थान पे मून बैठा हुआ, फादर के साथ अगर बिजनेस कर रहे हैं तो अच्छा है, लिक्विड बिजनेस करेंगे तो अच्छा रहेगा। आपने मुझे बोला था कोई लिक्विड बिजनेस करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं लिक्विड का related business. Moon liquid business hospitality वगैरह में अच्छा बेनिफिट्स दे जाता है। तो सर्विस सेक्टर में आप रहेंगे, अगर आप काम करेंगे तो ये आपके लिए अच्छा रहेगा। बाकी ओवरऑल चार्ट मैंने आपका रीड करके दे दिया है। मंगल बारहवें घर में बैठ, चौथे घर में बैठा, बारह नंबर है। मंगल यहाँ पे अच्छा आपकी जायदाद बनाएगा, प्रॉपर्टी वगैरह अच्छी बना देगा। सिर्फ इस योग का थोड़ा सा ध्यान रखिए और केतु का ध्यान रखिए। अपनी पर्सनैलिटी को थोड़ा सा सोबर और रिलैक्सिंग करिए। अगर रिलैक्सिंग रहेगा, लोगों से सीखना सीखना ज़रूरी हो जाता है हमेशा, तो लोगों से सीखते रहिए, जितना हो सके उतना सीखिए। जताने की ज़रूरत नहीं है जी कि मैं क्या सीख चुका हूँ, मुझे क्या पता है। हाँ, एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट मैंने यहाँ पे कवर करना था जी कि अगर आपकी पर्सनैलिटी राहु यहाँ पे बैठा हुआ बहुत भगा रहा है आपको, मतलब दिमाग बहुत ज़्यादा भागता है, पर्सनैलिटी जो होती है वो इंसान बहुत भागने वाला होता है, सब कुछ जल्दी जल्दी करने का होता है, क्योंकि उसके पास नॉलेज रहता है ना, गुरु बैठा हुआ है, तो नॉलेज रहते हुए राहु क्या करता है, लोगों को भगाता है।
हो सकता है अगर आप बिजनेस में जाए तो पहले स्टार्टिंग में बिजनेस आपको खलबली कर दे, सब कुछ इधर उधर भागता रहे, हो सके जी कि आपको अपने बिजनेस से सेटिस्फेक्शन ना मिले, लेकिन वो आपको कुछ सिखा रहा है, सीखिए। दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू है जी कि बिजनेस में थोड़ा सा सब्र करके काम करेंगे तो आपको बेनिफिट मिलेगा, लेकिन जॉइंट पे ही मिलेगा, ठीक है। दूसरा पॉइंट ये है कि राहु यहाँ पे बैठे हुए आप जो ये भाग रहे हो ना, तो भागो, बिल्कुल भागो, लेकिन जो भाग रहे हो वो अपने पर्सनल दिखाने की ज़रूरत नहीं है, मतलब भागो वहाँ पे, जैसे अगर अपने बिजनेस को प्रमोट कर रहे हो तो किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है, अपने आप प्रमोट कर दो, ठीक है। अगर कहीं पे कुछ काम करना है तो कर दो, सुनो सबकी करो अपनी, ठीक है। लेकिन जब सुनो सबकी तो सुनो उनको इस तरीके से कि उनको वो मैटर करते हैं, ठीक है। उनको कर समझने, उनसे कुछ ज्ञान मिल जाए तो उसे एक्सेप्ट कर लो और उसके बाद काम करो, लेकिन सुनो सबकी, ठीक है, और करो अपनी। तो अपनी जो करोगे और अपनी जो करो चुपचाप करो, ज़्यादा किसी को बोलने या जताने की ज़रूरत नहीं कि मैं ये कर रहा हूँ और वो कर रहा हूँ, अपना करके निकल जाओ। सक्सेस हुआ तो ठीक, नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, ठीक है। तो ये रहा मेरा अर्पित आपके लिए kundli की reading. मैं आपको बोलूँगा कि इस kundli में और भी इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं। एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं ज़रूर बोलूँगा जो कि 2024 तक अपने फादर से जितना हो सके उतना नॉलेज ले लो। फादर को लेके मुझे थोड़ा उसके बाद उनको कुछ उपाय करने ज़रूरी हैं। आपकी महादशा मून की लग रही है, मैंने उनका चार्ट नहीं देखा है, तो उनकी आपकी महादशा मून की लग रही है, मुझे थोड़ा सा उनको लेके कंसर्न है, तो आप ये चीज़ ध्यान पे रखें, अपना काम करिएगा, ठीक है Arpit. Thank you so much. और आप सबको thank you. मेरे को मेरे चैनल को सब्सक्राइब, आप अगर वीडियो देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए वीडियोस अगर आपको पसंद आ रहा है तो। Thank you so much.